जय श्री राम, जय हनुमान। ओम श्री हनुमंते नमः। हनुमान जी का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपका भाग्य उदय हो, जीवन में सुख समृद्धि सौभाग्य बढ़े, आपका कल्याण हो। निश्चय प्रेम प्रतीत ते विनय करे सम्मान, तेहि के कारण सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान। हनुमान जी आपको भाग्यशाली बनाए, संकट से रक्षा करो। हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान। तुला राशि वालों, सोमवार का दिन 12 सितंबर, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र, शनि और बृहस्पति, उसके बाद रेवती नक्षत्र का बुध आपकी कुंडली को प्रभावित करेगा। आज आपकी कुंडली में शनि, बुध, बृहस्पति का प्रभाव, राहु की छाया, चंद्रमा और मंगल की दृष्टि है। शनि का प्रभाव उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में आपकी कुंडली के सुख स्थान में शनि का गोचर, आपके जीवन में तरक्की, उन्नति, सौभाग्य और सुख, जीवन में सुख, धन, सफलता और खुशी आज आपको शनि और बृहस्पति के प्रभाव से प्राप्त होगा, जबकि बुध आपके भाग्य को चमकाएगा, आपके जीवन में तरक्की, समृद्धि का योग बनाएगा। आज आप चतुराई से काम करेंगे। आज आपके जीवन में सफलता, कामयाबी का योग है, क्योंकि इस समय आपकी कुंडली के लग्न में केतु का गोचर है। केतु का प्रभाव आपकी कुंडली के भाग्य स्थान पर है, आपकी कुंडली के पंचम भाव पर है। वहीं आपकी कुंडली के सुख स्थान में शनि का गोचर, जिसका प्रभाव आपकी कुंडली के कर्म स्थान पर है। आज सप्तम भाव में राहु का गोचर है और अष्टम भाव में मंगल बैठा है। मंगल जिसकी दृष्टि आपकी कुंडली के धन स्थान पर है। आज आपकी कुंडली के लाभ स्थान में सूर्य शुक्र का गोचर है और द्वादश भाव में बुध बैठा है। आज का दिन तुला राशि वालों के लिए भाग्योदय, तरक्की, उन्नति, नौकरी व्यापार में धन का लाभ, आज सफलता, कार्य क्षमता, उपलब्धि और इच्छाओं की पूर्ति, क्योंकि शनि का मित्र बुध शुक्र राहु की स्थिति आपकी कुंडली में बेहद शुभ है। आज बुध द्वादश में बैठा है, वहीं शुक्र आपकी कुंडली के लाभ स्थान में और राहु सप्तम भाव में। आज ये शनि की स्थिति आपकी कुंडली में शुभ है, क्योंकि शनि इस समय धनिष्ठा नक्षत्र में मंगल के प्रभाव से प्रभावित है। आपकी कुंडली के सुख स्थान में इस समय शनि का गोचर है और शनि के सुख स्थान में राहु, भाग्य स्थान में शुक्र और कर्म स्थान में बुध का गोचर है।
जब ऐसा योग होता है तो उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र का शनि आपके जीवन में सुख समृद्धि, सौभाग्य देता है। बहुत दिनों से आपके जीवन की जो उलझन, आपके जीवन में जो रुकावट थी, अब देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो समय है आपके लिए सफलता, आपके जीवन में सुख है, सौभाग्य को बढ़ाएगा। तेजी से आप उन्नति करेंगे, अपने कर्म से सुखों का भोग करेंगे। आपके जीवन में लाभ तरक्की का योग है, आपके कार्य क्षेत्र का विस्तार होगा, आपके अंदर नई ऊर्जा का संचार होगा, क्योंकि आज आपकी कुंडली में बुध, राहु और शुक्र के साथ शनि की स्थिति अच्छी है। वहीं दूसरी तरफ रेवती नक्षत्र में बुध भी आपके लिए बड़ा भाग्यशाली योग बनाएगा, क्योंकि बुध आपके भाग्य स्थान का स्वामी है। इस समय बुध हस्त नक्षत्र में चंद्रमा के प्रभाव से प्रभावित है। वहीं शनि धनिष्ठा नक्षत्र में मंगल के प्रभाव से और राहु भरणी नक्षत्र में शुक्र के प्रभाव से प्रभावित है। राहु का पंचम दृष्टि शुक्र और सूर्य पर है, वहीं केतु की सप्तम दृष्टि राहु पर है। बृहस्पति और मंगल की स्थिति भी आपके लिए शुभ है, क्योंकि मंगल का चतुर्दृष्टि सूर्य और शुक्र पर है। जब ऐसा योग होता है तो आप अपने जीवन में शीघ्र सफलता पाते हैं। बड़ी कामयाबी, खुशखबरी और जीवन में लाभ, भाग्य का साथ आपको प्राप्त होता है। तुला राशि वालों, आप जो शुभ काम करेंगे उसमें संपत्ति की वृद्धि होगी, लाभ की स्थिति बनेगी, उन्नति होगी, तरक्की होगी। ये समय आपके जीवन में उपलब्धि और सौभाग्य को लेकर आया है। ऐसी स्थिति में आपका जीवन बड़ा प्रभावशाली होता है। कठोर परिश्रम से, अपने कर्म से अपने भाग्य को बदलने की ताकत आप में होती है। आपका कॉन्फिडेंस आपको आगे बढ़ाता है और भाग्य जीवन में सुख समृद्धि देता है। नौकरी, व्यापार, पढ़ाई के क्षेत्र में किस्मत का साथ मिलेगा, अत्यंत शुभ योग है। आज राहु की स्थिति भी आपकी कुंडली में अच्छी है। राहु आपकी कुंडली के सप्तम भाव में गोचर कर रहा है। जीवन की कठिनाई, जीवन की परेशानी आज आपका समाप्त होगा। आपके लिए कर्म सफलता लेकर आएगा। जीवन में सुख, सौभाग्य का योग है। जीवन में बड़े काम आप आसानी से कर पाएंगे। जो रुकावटें आपके जीवन में आ रही थी अब वो खत्म होगा। आत्मविश्वास की वृद्धि, आपका जीवन सुखी आनंदपूर्वक आगे बढ़ेगा। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन शुभ है, क्योंकि आज चंद्रमा और मंगल की दृष्टि है। इस समय चंद्रमा के लग्न में बृहस्पति का गोचर है और मंगल जो आपकी कुंडली के अष्टम भाव में बैठा है, चंद्रमा के लाभ स्थान में गोचर कर रहा है। ये स्थिति आपकी कुंडली में आपके भाग्य को ज़बरदस्त तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ा रहा है। मन का विश्वास, आपका इच्छा शक्ति आपके जीवन में सौभाग्य, सुख, लाभ लेकर आया है। तुला राशि वालों के लिए समय तेजी से बदलेगा, आपकी परिस्थिति बदलेगी, सफलता उपलब्धि से जीवन में सुख सौभाग्य बढ़ेगा। आप धन अर्जित करेंगे। आपके जीवन में ये समय बड़ी तरक्की लेकर आया है। संयम से काम लें, समय अच्छा है, मन में अच्छे विचार आएंगे। अपने मेहनत का उपयोग करें, कठोर परिश्रम करें, क्योंकि आपके जीवन में ये भाग्यशाली समय आपको उत्साहित करने वाला परिणाम देगा। ये समय संपूर्ण मनोकामना की पूर्ति, जीवन में परिस्थिति में बदलाव, आपके जीवन में लाभ और सफलता की बुलंदी पर आपको पहुंचाएगा, क्योंकि आज उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में शनि के प्रभाव के चलते कर्म पर विश्वास बढ़ेगा। वहीं रेवती नक्षत्र में बुध के प्रभाव से आपके जीवन में शांति, समृद्धि, उन्नति और धन कमाने की इच्छा जागृत होगी। तुला राशि वालों के लिए ये समय बड़े लाभ के अवसर लेकर आएगा। समय का महाचक्र आपके जीवन में धन समृद्धि का योग बना रहा है। पारिवारिक जीवन अच्छा होगा, गृहस्थ जीवन में खुशी और सुख बढ़ेगा। आज सोमवार का दिन है, 12 सितंबर, गंड योग है। आश्विन माह कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि है। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में शनि और बृहस्पति छः बजकर उनसठ मिनट तक, उसके बाद रेवती नक्षत्र का बुध और बृहस्पति के प्रभाव में आपके लिए बड़ी तरक्की का योग है। आज का ब्रह्म मुहूर्त सुबह पाँच बजकर आठ मिनट से आरंभ होगा। उस दौरान उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में शनि के प्रभाव से दिन की शुरुआत होगी। शनि जो आपकी कुंडली के सुख स्थान में बैठा है, जिसके प्रभाव से आपके जीवन में लाभ तरक्की का योग बनेगा, जिसके प्रभाव से लाभ समृद्धि, धन और लोकप्रियता बढ़ेगी। अपनी शक्ति से जीवन में अपने कर्तव्य को आप अच्छे से निभाएंगे। उन्नति सफलता का योग है, सुख सौभाग्य का योग है, क्योंकि शनि आपकी कुंडली के सुख स्थान में बैठा है, जिसकी दृष्टि आपकी कुंडली के कर्म स्थान पर है। शनि के प्रभाव से अपने कर्म से जीवन में बड़ी तरक्की आप करेंगे, जबरदस्त तरक्की का योग है। वहीं विजयी मुहूर्त में आपके लिए बड़ी सफलता, कामयाबी आपको प्राप्त होगा। दो बजकर इक्कीस मिनट से तीन बजकर ग्यारह मिनट का समय आपके लिए बेहद ही शुभ होगा। ऐसे समय में आप बड़ी सफलता, खुशखबरी प्राप्त करेंगे। जीवन में सुख, धन, सौभाग्य बढ़ेगा। और अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर बावन मिनट से बारह बजकर बयालीस मिनट का समय चंद्रमा और मंगल के प्रभाव से आपके जीवन में आपके मन का विश्वास, आपके मन में अच्छे विचार, बड़ी तरक्की, सौभाग्य का योग समय आपके लिए बेहद ही लाभकारी है, जो आपके सपनों को साकार करेगा, आपके लिए तरक्की, उन्नति का योग बनाएगा। आज का राहु काल सात बजकर अड़तीस मिनट से नौ बजकर ग्यारह मिनट। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें, पूरब दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आपके लिए लकी कलर ग्रीन होगा, लकी नंबर थ्री होगा। तो तुला राशि वालों के लिए जीवन में ज़बरदस्त तरक्की का योग है, सुख और समृद्धि का योग है। जीवन में खुशी, सफलता और सुख की प्राप्ति होगी। आज आपकी कुंडली में शनि, बुध, बृहस्पति का प्रभाव बड़ा शुभ है, जिसके कारण आपके जीवन में बड़े लाभ का योग है। आज चंद्रमा जो बृहस्पति के साथ आपकी कुंडली में गोचर कर रहा है, आपकी किस्मत को चमकाएगा, आपके भाग्य में तरक्की का योग बनाएगा। हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें, समय सफलता, कामयाबी, सुख और धन देगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी राशिफल कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम, जय हनुमान।